Sony ZV-E10 में अच्छी फुटेज के लिए क्या सेटिंग चेंज करनी है, क्या कुछ करना है, इससे रिलेटेड हमें बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे। हालांकि इस चैनल पे हमने पहले भी कैमरा सेटिंग के बारे में बहुत सी बातें की हैं, बट बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की कि थोड़ा डिटेल में एक वीडियो लेके आए कि कैमरा सेटिंग पे ही एक पूरी वीडियो हो। और ये टॉपिक इसलिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी है क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है जब आप अपने मोबाइल से किसी कैमरा में अपग्रेड करते हैं तो मोबाइल ईजी टू यूज होता है, बट कैमरा उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है यूज़ करना। और इसी कारण बहुत से लोग कैमरा को ऑटो मोड पे ही यूज़ करते हैं। तो अगर आप कैमरा को ऑटो मोड पे यूज़ करते हो और उससे पहले आप किसी अच्छे मोबाइल में अपनी फुटेज शूट करते थे तो आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा कैमरा के साथ ऑटो मोड पे। तो ये बहुत जरूरी हो जाता है कि आप कैमरा को मैनुअल मोड पे यूज करें, और इतना आसान नहीं है एक ही वीडियो में सभी सेटिंग्स हम कैमरा की बता सके, बट फिर भी हम ट्राई करेंगे कि जितना ज़्यादा हम इसको कवर कर सके इस टॉपिक को, उतना ज़्यादा इस वीडियो में कवर करें। और इसे और ज़्यादा ईजी बनाने के लिए हमने इस वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड किया है। सबसे पहले पार्ट में हम बात करेंगे कैमरा की बेसिक सेटिंग्स के बारे में, और सेकंड पार्ट में हम थोड़ा एडवांस सेटिंग्स के बारे में बात करेंगे, और थर्ड पार्ट में हम बात करेंगे कि कुछ प्रो लेवल की सेटिंग्स या कुछ और जो फैक्टर जो आपकी फुटेज को और ज़्यादा इंप्रूव करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं उनके बारे में। तो फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं कि इसमें हम उन सभी सेटिंग्स के बारे में बात करेंगे जो एज ए बिगिनर आपको पता ही होनी चाहिए कैमरा यूज करने के लिए। इनमें जो सबसे पहली सेटिंग है जो आपकी वीडियो क्वालिटी को काफी ज्यादा इंप्रूव कर सकती है या इफेक्ट डाल सकती है, वो है उसका रेजोल्यूशन, कि आप अपनी फुटेज को किस रेजोल्यूशन पे शूट करते हैं। जैसे आपने नॉर्मली सुना होगा टेन एटी पी, टू के या फोर के, आप उसको ही हम फुटेज का रेजोल्यूशन कहते हैं। तो अगर सिंपल शब्दों में समझाएं, अगर आपकी कोई फोटो होगी या फिर आपकी वीडियो का जो एक फ्रेम होगा वो पिक्सल से बन के बनेगा। जैसे कि आपने दीवार देखी होगी, जो दीवार ईंटों से बनती है उसी तरह पिक्सल होते हैं एक फुटेज में। जितने ज्यादा पिक्सल होंगे उतनी ज्यादा वो आपको डिटेल देगी इमेज। तो अगर आप टेन एटी पी की बात करें तो वर्टिकल उसमें टेन एटी पी पिक्सल होंगे, तो अगर हॉरिजॉन्टली की बात करें तो उसमें उन्नीस सौ बीस पिक्सल होंगे। तो इसी तरह फोर के में भी आपको लगभग चार हजार के करीब पिक्सल हॉरिजॉन्टली मिलेंगे और उसमें वर्टिकली जो आपको पिक्सल मिलेंगे वो मिलेंगे इक्कीस सौ साठ। तो इससे आप देख सकते हो कि जैसे ही आप टेन एटी पी से फोर के में जाओगे कितने ज्यादा पिक्सल उसमें बढ़ जाएंगे, और पिक्सल बढ़ने से क्या होगा कि आपकी जो फुटेज की क्वालिटी है वो भी ज्यादा इंप्रूव होगी, ज्यादा डिटेल के साथ आप फुटेज कैप्चर कर पाओगे। बट इसमें जो देखने की बात है कि जैसे आप टेन एटी पी से फोर के में जाएंगे, जैसे ही आपकी वीडियो क्वालिटी बढ़ेगी उसी हिसाब से आपका जो स्पेस है, मतलब जो आपके मेमोरी कार्ड में स्पेस लेगी वीडियो वो भी बढ़ेगा, यानी कि ज्यादा साइज की आपकी फुटेज होगी। तो उसको आपको रिकॉर्ड करने के लिए ज्यादा मेमोरी कार्ड की जरूरत पड़ेगी, मतलब ज्यादा कैपेसिटी वाले मेमोरी कार्ड की जरूरत पड़ेगी। उसको एडिट करने के लिए भी आपको अच्छे पीसी की जरूरत पड़ेगी। तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना है कि जब भी आप फोर के में शूट करोगे तो आपका मेमोरी कार्ड में ज्यादा स्पेस होना चाहिए, और आप जब उसको एडिट करोगे तो आपका पीसी भी अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप फोर के को टेन एटी पी में नहीं एडिट कर सकते, आप एडिट कर सकते हो किसी भी सॉफ्टवेयर में जाके। जो आपकी टाइमलाइन होगी उसका आप रेजोल्यूशन थोड़ा कम रख सकते हैं, टेन एटी पी रख सकते हैं। फोर के में शूट करके आप टेन एटी पी में एडिट कर सकते हैं, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि अच्छी ही क्वालिटी मिलेगी, बट साइज का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो दूसरा फैक्टर इसमें आपका जो चेंज होगा, आप जब टेन एटी पी से 4K में जाएंगे, वो हो गया FPS का। और यही हमारा सेकंड पॉइंट है कि ज़्यादातर कैमरों में जब आप 1080p से 4K में जाते हैं तो FPS उसके थोड़े कम हो जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम Sony ZV-E10 की ही बात करें, जब आप इसको 1080 पे शूट करोगे तो आप 120 FPS तक इसमें शूट कर सकते हो, बट जैसे ही आप 4K में जंप करते हो तो आप सिर्फ 30 FPS तक ही शूट कर पाओगे।
I know कि अभी हमें वीडियो में जस्ट 25 FPS और 100 FPS ही दिख रहे हैं, बट क्यों दिख रहे हैं और कैसे इनको इंक्रीज करना है इस बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे।
तो अगर आपको स्लो मोशन चाहिए अपनी फुटेज में, या फिर आप चाहते हो कि उसका जो मूवमेंट है, जो मोशन है उस फुटेज में वो स्मूथ दिखे, 1080p में शूट करना पड़ेगा आपको। बट 30 FPS भी इनफ है अगर आप नॉर्मल फुटेज शूट करते हैं, आप कोई स्लो मोशन नहीं चाहते या फिर आप स्पोर्ट्स किसी इवेंट की फुटेज शूट नहीं कर रहे, तो 4K भी थर्टी FPS भी सॉरी इनफ है आपके लिए। तो FPS को अगर सिंपल शब्दों में समझाएं तो आपका कैमरा होता है वो फुटेज शूट करने के लिए, मतलब एक वीडियो शूट करने के लिए वो फोटो क्लिक करता है। वो किस स्पीड से फोटो क्लिक करता है, मतलब एक सेकंड में कितनी वो फोटो क्लिक करेगा, उस फुटेज को हम फ्रेम कहते हैं। तो फ्रेम पर सेकंड FPS की फुल फॉर्म है। बाकी ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको कैसी फुटेज चाहिए, कितना मोशन चाहिए, कितना मोशन ब्लर चाहिए, ये सब आप डिपेंड करता है कि आप किस FPS पे इसको शूट करोगे। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में आप 24 FPS पे इसको शूट कीजिए, ये ज़्यादा सिनेमैटिक लगता है, ज़्यादा नेचुरल लगता है। नॉर्मली जितनी भी सिनेमैटिक वीडियो या मूवीज शूट की जाती है वो 24 FPS पे शूट की जाती है। तो आप 24 FPS enough है नॉर्मल यूजर के लिए, कोई ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे मैं भी इसको शूट कर रहा हूँ, ये मैं 25 FPS पे शूट कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में हम ISO, FPS, shutter speed, white balance और अपर्चर, इन सब के बारे में बात करेंगे आगे, बट ज़्यादा डिटेल में हम इनको डिस्कस नहीं करेंगे कि क्या डेफिनेशन है, कैसे इसको समझाऊं, मैं इतना नहीं करूंगा क्योंकि इस पर हमने पहले से एक वीडियो बनाई है और अगर इस वीडियो में ये सब हम डिटेल में डिस्कस करने लगे तो काफ़ी लंबी ये वीडियो हो जाएगी। तो इस वीडियो में जस्ट हम इसका बेसिक देखेंगे, बेसिक कैसे आपको यूज करना है। तो अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे या यहाँ पे जहाँ भी आई बटन होगा हम वो वीडियो लगा देंगे, वहां से आप उसको देख सकते हैं। उस वीडियो में हमने थोड़ा डिटेल में इस बारे में बात किया है तो आप उसको देख सकते हैं इस वीडियो के बाद या फिर अभी जैसा आपका मन करे। तो अभी हमारा जो थर्ड पॉइंट है बेसिक सेटिंग्स का, वो है ISO। ISO को आप सिंपल तरीके से समझ सकते हैं कि एक डिजिटल लाइट होती है। जैसे अभी हमारे सीन में हम लाइट यूज कर रहे हैं, तो अगर आपके पास ज़्यादा लाइट नहीं है, आपको किसी तरीके से लाइट कम पड़ रही है, तो आप ISO को कम या ज़्यादा कर सकते हैं उस हिसाब से। जितना ज़्यादा आप ISO को बढ़ाएंगे आपके सीन में डिजिटल लाइट उतनी ही ज़्यादा होगी, यानी कि उतना ही ज़्यादा ब्राइट आपका सीन दिखेगा। तो अभी आपको लग रहा है कि ISO बढ़ाना ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि अगर आपके पास लाइट नहीं है ज़्यादा ब्राइट आपका सीन आएगा। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जितना ज़्यादा आप ISO बढ़ाओगे, यानी कि जितना ज़्यादा आप उसको डिजिटल लाइट दोगे, उतनी ही ज़्यादा डिजिटल नॉइज आप इंट्रोड्यूस करोगे अपनी फुटेज में। तो जैसे आपने देखा होगा कि नाइट के टाइम अगर आप फुटेज शूट करोगे या ISO ज़्यादा इसका बढ़ा दोगे तो आपको कुछ ग्रेन्स दिखेंगे अपनी फुटेज में, तो उसको हम डिजिटल नॉइज बोलते हैं। और जितना ज़्यादा आप ISO बढ़ाओगे उतना ही ज़्यादा आपको डिजिटल नॉइज देखने को मिलेगी, वो ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं लगता। तो आप ट्राई करें कि अच्छा एक्सपोज होने के बाद आप मिनिमम ISO Use करें, जितना कम से कम आप यूज कर सको, जितना कम ISO होगा उतना ही क्लियर आपको फुटेज मिलेगी। उसके बाद हम बात करते हैं अपर्चर की। अपर्चर जो होगा वो आपके लेंस पे डिपेंड करेगा कि आपका लेंस आपके सेंसर तक कितनी लाइट जाने दे रहा है, तो यानी कि कितना रास्ता वो दे रहा है लाइट को बाहर से आपके सेंसर तक पहुंचने के लिए। और ये भी आपकी वीडियो की क्वालिटी को काफी ज्यादा इंप्रूव कर सकता है, क्योंकि जितना ज्यादा लाइट आपके सेंसर तक पहुंचेगी उतनी ही ज्यादा डिटेल आपको मिलेगी। और अपर्चर में जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन लोगों को होता है वो होता है कि अपर्चर जो डिजिट होती है, यानी कि जो अब न्यूमेरिकल डिजिट की बात करें जो आपका कैमरा दिखाता है, जितनी ज्यादा वो डिजिट होगी उतना ही अपर्चर आपका कम होता जाएगा, और जितनी कम वो डिजिट होगी उतना ही वाइड आपका अपर्चर होगा, यानी कि उतना ही जो रास्ता है उतना ही बड़ा होगा आपके सेंसर तक लाइट पहुंचाने वाला। तो जैसे कि अगर आपका अपर्चर 1.2 है, 1.8 है, तो ये वाइड अपर्चर है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा लाइट आपके सेंसर तक पहुंच रही है। और जैसे ही ये नंबर बढ़ता रहेगा आपका अपर्चर उतना ही ज्यादा नैरो होता रहेगा, मतलब आपके कैमरा का उतनी ही कम लाइट आपके सेंसर तक पहुंच पाएगी। और मेनली कैमरा का अपर्चर दो चीजों को इफेक्ट करेगा, आपकी फुटेज की लाइटिंग कंडीशन को और आपके बैकग्राउंड ब्लर कितना है उस बात को। कि जितना ज्यादा वाइड अपर्चर होगा उतनी ही ज्यादा आपकी फुटेज ब्राइट होगी और बैकग्राउंड उतना ही ज्यादा ब्लर होगा। बट जितना ज्यादा नैरो अपर्चर होगा लाइट आपकी फुटेज में उतनी ही कम आएगी, क्योंकि काफी कम रास्ता लाइट को मिलेगा सेंसर तक पहुंचने के लिए, और बैकग्राउंड और सब्जेक्ट उतने ही ज्यादा शार्प होंगे। तो ये भी डिपेंड करे कि आपको किस तरह की फुटेज चाहिए, आपके पास लाइटिंग कंडीशन कैसी है, आपको बैकग्राउंड ब्लर कितना चाहिए, तो टोटली वो आप पे ही डिपेंड करेगा कि आप कितना अपर्चर रखना चाहते हैं। तो नॉर्मली अगर आप बैकग्राउंड ब्लर चाहते हैं तो आप जितना ज्यादा वाइड हो सके अपर्चर को उतना ज्यादा रखो, उस कंडीशन में आपको ज्यादा लाइटिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बेसिक लाइट से भी काफी अच्छी फुटेज ले सकते हो। बट आउटडोर कंडीशन में कई बार आपको अपर्चर लो करना पड़ सकता है, क्योंकि कई बार बाहर बहुत ज्यादा धूप होती है, इस वजह से काफी ज्यादा लाइट होती है, तो लाइट कट करने के लिए भी आपको अपर्चर कई बार नैरो करना पड़ सकता है। वो कंडीशन पे डिपेंड करेगा कि आप किस कंडीशन में क्या फुटेज शूट कर रहे हैं। हाँ, हालांकि उस समय आप ISO डाउन कर सकते हैं, बट कई बार होता है कि ISO बहुत ज़्यादा कम करने के बाद भी लाइट बहुत ज़्यादा होती है, तो आपको अपर्चर बढ़ाना पड़ सकता है, यानी कि उसको नैरो करना पड़ सकता है। बट अगर आप अपर्चर नैरो नहीं करना चाहते, आप वाइड अपर्चर ही रखना चाहते हो और ISO भी आपने मिनिमम रख दिया है, फिर भी लाइट आपकी कट नहीं हो रही, काफ़ी ज़्यादा लाइट है, तो एनडी फिल्टर आते हैं बहुत सारे, उनको यूज़ कर सकते हैं, वो आपकी लाइट को काफ़ी ज़्यादा कट कर देंगे। आउटडोर कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल आपके लिए हो सकते हैं वो। बाकी अगर हमारे नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो वो है शटर स्पीड। तो शटर स्पीड जो होती है वो बताती है आपके कैमरा का जो सेंसर है वो कितना बार एक्सपोज हुआ है एक सेकंड के अंदर लाइट के लिए, यानी कि कितनी बार उसके आगे जो शटर है वो खुला है और वो फिर बंद हुआ है। तो शटर स्पीड बताएगी कि उस शटर को खुलने में और बंद होने में कितना ज़्यादा टाइम लगा है। तो ये भी दो चीज़ों का इफेक्ट करेगा कि आपके जो वीडियो में लाइट होगी वो कितनी होगी और दूसरा कि जो मोशन ब्लर होगा वो कितना दिखेगा आपकी फुटेज में। अगर आप शटर स्पीड ज़्यादा बढ़ा देंगे तो आपकी जो फुटेज होगी वो थोड़ी डार्क आपको दिखने लगेगी, और जितनी कम आप शटर स्पीड रखोगे उतनी ही ब्राइट वो आपको फुटेज दिखेगी। और दूसरा जो चेंज शटर स्पीड लेके आएगी वो आएगी कि मोशन ब्लर कितना होगा। तो जितना ज़्यादा आप शटर स्पीड को रखोगे उतना ही कम आपको मोशन ब्लर देखने को मिलेगा, हर एक फ्रेम उतना ही ज़्यादा आपको क्लियर देखने को मिलेगा।
बट जितनी कम आप शटर स्पीड को रखेंगे उतना ही ज़्यादा आपको मोशन ब्लर देखने को मिलेगा, यानी कि हर फ्रेम उतना ज़्यादा आपको क्लियर नहीं देखने को मिलेगा। तो नॉर्मली शटर स्पीड का जो रूल होता है वो होता है कि जितने आपने एफपीएस रखे हैं उससे डबल आप शटर स्पीड को रखते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने 24 एफपीएस रखे हैं तो 50 आप शटर स्पीड रख सकते हो। अगर आपने 30 एफपीएस रखे हैं तो आपको 60 शटर स्पीड रखनी पड़ेगी। जितना ज़्यादा आप एफपीएस बढ़ाते रहेंगे शटर स्पीड को भी आपको उससे ज़्यादा डबल करना पड़ेगा। तो ये सिंपल सा तरीका है। तो जैसे कि हम 25 एफपीएस पे इस फुटेज को शूट करें तो हमने 50 शटर स्पीड रखी है, बाकी आप समझ ही गए, तो आप अपने हिसाब से शटर स्पीड को चेंज कर सकते हैं। जो इफेक्ट ये डालता है वो हमने आपको बता दिया। तो उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है व्हाइट बैलेंस। तो व्हाइट बैलेंस ये बताया कि आपका जो कैमरा का सेंसर है वो कलर को किस तरह से देख रहा है, मतलब आपकी फुटेज में जो भी कलर है वो उनको किस टेम्परेचर पे देख रहा है, किस तरीके से वो देख रहा है। तो ये भी एडजस्ट करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप इसको ऑटो पे यूज करोगे हालांकि इतनी ज्यादा प्रॉब्लम वो नहीं देगा, बट अगर लाइटिंग कंडीशन थोड़ी चेंज होगी या कोई नया कलर इंट्रोड्यूस होगा आपके सीन में तो कुछ कलर आपको अलग रख सकते हैं। नॉर्मली जो आप अपनी आंखों से देख रहे हो सीन में वो आपको कलर अलग दिखेंगे और जब आप फुटेज शूट करोगे थोड़े अलग कलर दिखेंगे, तो वो भी आपको मैनुअली चेंज करना चाहिए। इसके लिए आपको इसकी सेटिंग्स में जाना है और व्हाइट बैलेंस आपको फोटो एंड वीडियो 1 के पेज नंबर 8 पे देखने को मिलेगा। आपको उस पेज पे जाना है, वहां आपको व्हाइट बैलेंस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, डे लाइट और उसका सनी डे, विंटर, मतलब बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप इनमें से एडजस्ट कर सकते हो अगर आपको कोई ठीक लगे, वरना आप कस्टमाइज भी कर सकते हो, यानी कि मैन्युअली आप एडजस्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको किसी कस्टम ऑप्शन में जाना है, उसके बाद आप देखोगे वहां आपको एक सेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वहां आपको क्लिक करना है। फिर आपको स्क्रीन में एक बॉक्स देखने को मिलेगा, उस बॉक्स के अंदर आपको कोई भी व्हाइट ऑब्जेक्ट रखना है और ओके दबा देना है, तो आपका कैमरा ऑटोमेटिकली उसके हिसाब से आपके कलर एडजस्ट कर लेगा, मतलब व्हाइट बैलेंस एडजस्ट कर देगा। और वहां से आपको फिर से एक बार ओके करना है, अगर आपको ठीक लगे तो आप ओके कर लो, और वो उस कस्टम जो प्रोफाइल जिसमें आपने सिलेक्ट किया था उसमें आपकी वो व्हाइट बैलेंस जो प्रोफाइल है वो सेव हो गई। फिर जब भी आप नेक्स्ट टाइम उसी सेम कंडीशन में फुटेज शूट करोगे तो आप कस्टम के उस ऑप्शन को चूज कर लीजिए और आपका व्हाइट बैलेंस एडजस्ट हो जाएगा। हालांकि आप इसको एडिटिंग में जाकर भी एडजस्ट कर सकते हो, बट अगर आप कैमरा में एडजस्ट कर लोगे तो एडिटिंग में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा। बट अगर आप शूट के टाइम उसको ऑटो रख दोगे तो शायद एडिटिंग में जाके आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये थी मेरे ख्याल से सभी बेसिक सेटिंग। अब जाते हैं हम एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में जो हम सबसे पहले बात करेंगे वो करेंगे पिक्चर प्रोफाइल के बारे में। पिक्चर प्रोफाइल क्या होता है कि आपकी वीडियो क्वालिटी को इन्हांस करने के लिए और एडिटिंग के टाइम फ्लेक्सिबिलिटी के लिए कि आप कलर चेंज कर पाओ, तो उसके लिए कैमरा में बहुत सारी पिक्चर प्रोफाइल होती हैं, ZV-E10 में भी बहुत सारी हैं। तो इसके लिए आपको फोटो एंड वीडियो के जो फर्स्ट है उसके पेज नंबर 8 पे जाना पड़ेगा, वहां आपको पिक्चर प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिले जो बाय डिफॉल्ट हैं, उनमें से ही हम 3 के बारे में बात करेंगे जो ज्यादातर यूज की जाती है। उनमें सबसे पहली है एस लॉग। हालांकि इसमें एस लॉग 3 भी है, बट ये 8 बिट कैमरा है, 10 बिट कैमरा नहीं है, तो इसलिए आप एस लॉग 2 को यूज कर सकते हैं। एस लॉग 3 में आपको कलर्स के कुछ पैचेस देखने को मिलेंगे। मैंने शूट किया तो मेरे को देखने मिले थे, शायद आपको ना मिले, बट एस लॉग 2 मेरे को उससे ज्यादा अच्छा लगा। तो ये आपको काफी ज्यादा फ्लैट कलर देगा। तो हालांकि इसको अच्छा दिखाने के लिए आपको कलर करेक्शन और कलर ग्रेडिंग करनी पड़ेगी, बट ये सब करने के बाद काफी अच्छी आपको आउटपुट देखने को मिलेगी। उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन बहुत बार जो यूज किया जाता है वो है सीने 2।
ये भी आपको काफी अच्छा ऑप्शन देखने को मिलेगा। हाँ, हालांकि उतनी ज़्यादा डायनेमिक रेंज कलर्स में आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगी, बट ज़्यादा इसमें एडिटिंग की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, जैसे एस-लॉग में आपको जरूरत पड़ेगी उतनी ज़्यादा एडिटिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। और थर्ड की बात करें जो मैं यूज़ करता हूँ और काफ़ी ज़्यादा जो पॉपुलर है Sony ZV-E10 के लिए, वो है एच एल जी थ्री। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है Sony ZV-E10 में। और ज़्यादा आपको इसके लिए इन्फॉर्मेशन चाहिए कि किस तरह से शूट करने के बाद आपको एडिट करना है, कलर करेक्शन कैसे करनी है, कलर ग्रेडिंग कैसे करनी है, उस पर भी हमने एक वीडियो बनाई है। आई बटन पे हम लगा देंगे, जिस तरफ भी आई बटन आता है वहां हम लगा देंगे, अब वहां से उसको देख सकते हैं। उसके बाद अगर आपको एडिटिंग में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, मतलब बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी कलर करेक्शन कलर ग्रेडिंग के लिए, और आप थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं कि इतनी अच्छी मेरे को नहीं चाहिए आउटपुट, थोड़ा नॉर्मल चल जाएगी, तो आप पिक्चर प्रोफाइल को ऑफ रख सकते हैं। हाँ, आपको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलेगी, बट झंझट भी आपका खत्म हो जाएगा कि कलर करेक्शन कलर ग्रेडिंग इन सब का, तो आप इसको ऑफ रख सकते हैं। बट मैं कहूँगा अगर आप एडिटिंग करते हो, आप कलर करेक्शन कलर ग्रेडिंग थोड़ी कर सकते हो, तो एच एल जी थ्री में आप शूट कीजिए, काफी अच्छी आपको उसमें वीडियो क्वालिटी देखने को मिलेगी। और पिक्चर प्रोफाइल के नीचे ही आपको क्रिएटिव स्टाइल ऑप्शन देखने को मिलेगा। हाँ, हालांकि इसमें भी कलर्स डायनामिक रेंज आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी, बट आप देख सकते हैं शायद आपके स्टाइल से कोई मैच कर जाए और आप उसको डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, मतलब बिना ज़्यादा कलर करेक्शन वगैरह किए। तो अगर कुछ अच्छा लगे आप वहाँ से यूज़ कर सकते हैं, बाकी तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी पिक्चर प्रोफाइल या कौन सा स्टाइल आप यूज़ करना चाहते हो। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है ऑटो फोकस। तो जैसे कि आप जानते हैं कि सोनी के कैमरे में काफ़ी अच्छा आपको ऑटो फोकस देखने को मिलता है और Sony ZV-E10 में आपको real time eye auto focus देखने को मिलता है। तो ब्लॉगिंग या रियल टाइम मूविंग किसी ऑब्जेक्ट को शूट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल ये आपके लिए ऑप्शन हो सकता है। तो इसके लिए आपको फोटो एंड वीडियो मेन्यू 1 के पेज नंबर 4 पे जाना है, वहाँ आपको फोकस मोड देखने को मिलेगा। वहां से आप चेंज कर सकते हो कि आपको फोकस मैन्युअली चाहिए या ऑटो फोकस चाहिए। यहाँ से आप इसको ऑटो कर सकते हैं और उसके बाद आपको कंटिन्यूस ऑटो फोकस पे इसको रखना है। और इसी पेज पे आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि फोकस एरिया, इसको आप वाइड रखिए। और यहीं से आपको face and eye auto focus का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अभी ये ऑफ है क्योंकि हम फोर के पे ज्यादातर शूट करते हैं, इसके लिए आपको टेन एटी पी पे मूव करना पड़ेगा। अगर आपको आई फोकस मतलब चाहिए ऑप्शन ऑन करना तो आपको टेन एटी पी पे शूट करना पड़ेगा। और यहीं से आप चूज कर सकते हैं कि आप किसकी फोटो शूट कर रहे हैं, किसी इंसान की या किसी पेट की, वहां से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। पेट आई फोकस भी इसमें आपको देखने को मिलेगा, यानी कि अगर आप किसी जानवर की फोटो शूट कर रहे हैं, आप किसी मतलब अपने डॉग की शूट कर रहे हैं, किसी कैट की शूट कर रहे हैं, तो उसकी भी आंखों पे ये फोकस रखेगा। ये भी काफी ज्यादा अच्छा ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिलेगा। और इसके अलावा भी बहुत सारी सेटिंग आपको देखने को मिलेगी, वो आप यहाँ से देख सकते हैं जो आपको ठीक लगे। बाकी जो बेसिकली जो थी वो मैंने आपको बता दी। और ऑटो फोकस अच्छा रखने के लिए आपको एक बात ध्यान रखनी है कि अगर आपने प्रोडक्ट शोकेस मोड ऑन किया है और आपका ज़्यादा यूज नहीं है उसका, तो उसको आप ऑफ रखिए। ये आपको फोटो एंड वीडियो मेन्यू 1 के पेज नंबर 11 पे देखने को मिलेगा, वहां जाके आप इसको ऑफ कर सकते हैं अगर आपका यूज नहीं है। अगर यूज है तो आप ऑन रखिए, बट अगर नहीं है तो इसको ऑफ रखिए। तो इसको ऑन रखने से क्या प्रॉब्लम होती है, जैसे आप अपने हाथ मूव करते हो तो आपका कैमरा कई बार कंफ्यूज हो जाता है कि शायद आप कोई प्रोडक्ट दिखाना चाहते हो तो वो आपके हाथों पे फोकस कर लेता है और उसके बाद वो आपके फेस पे फोकस करता है, जैसे ही हाथ आपके फ्रेम से बाहर चले जाते हैं तो इससे थोड़ा कंफ्यूज होता है आपका कैमरा, मतलब समझ रहे हो आपकी बार बार आपके फेस पे फोकस होगा फिर आपके हाथ पे फोकस होगा, ये थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा। शायद मेरी इस वीडियो में भी बार बार यही हो रहा हो क्योंकि ज़्यादातर मैं कोई ना कोई प्रोडक्ट अपनी वीडियो में दिखाता रहता हूँ, तो प्रोडक्ट शोकेस मोड को मैं नॉर्मली ऑन रखता हूँ। जैसे इस वीडियो में ऑन है तो आप देख पाओगे कि जैसे ही मैं कैमरा के सामने कोई प्रोडक्ट लेके आऊंगा तो इस पे ये फोकस करेगा, ये मेरे फेस से फोकस हटा लेगा। क्योंकि पुराने कैमरा में क्या होता था कि जैसे आप प्रोडक्ट रखते थे तो उस पर फोकस नहीं रखता था, तो आपको अपना फेस कवर करना पड़ता था, उसके बाद वो कैमरा प्रोडक्ट पे फोकस करता था, बट ये डायरेक्ट इस प्रोडक्ट पे फोकस कर लेगा। जैसे इसको लगेगा कि मैं कोई प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ। तो ये सेटिंग मैंने ऑन की है क्योंकि मेरा चैनल ऐसा है कि इसमें मेरे को बार बार कोई ना कोई प्रोडक्ट दिखाना पड़ता है। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है जूम रेंज, जो आपको फोटो एंड वीडियो मेन्यू 2 के पेज नंबर 6 पे देखने को मिलेगा। इसको आप ऑप्टिकल जूम ओनली पे रखिए क्योंकि डिजिटल जूम भी ये कैमरा कर सकता है, बट डिजिटल जूम ज्यादा फायदा आपको नहीं देगा क्योंकि डिजिटल जूम में क्या होगा कि आपका लेंस उस चीज पे फोकस नहीं करेगा, जस्ट वो डिजिटली उसको जूम कर देगा। जैसे आप अपने मोबाइल में फोटोज को जूम करते हो, मतलब ऐसे करके, तो प्रैक्टिकली देखे कि वो जूम तो करेगा बट वो आपकी क्वालिटी भी उतनी ही कम कर देगा। तो डिजिटल जूम आप नया रखें, ऑप्टिकल जूम ओनली रखिए, क्योंकि मैंने भी इसको डिजिटल जूम पे रखा था कि जूम ज़्यादा मिल रहा है बट वो क्वालिटी गिरा रहा था, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वो आप पोस्ट में जाके भी जूम कर सकते हैं, अगर आपको लगे एडिटिंग के टाइम इस सब्जेक्ट पे मेरे को जूम करना है तो आप एडिटिंग के टाइम भी उसको जूम कर सकते हैं। क्वालिटी तब भी गिरेगी, क्वालिटी अब भी गिरेगी, बट आपके पास एक ऑप्शन तो होगा एडिटिंग के टाइम कि आपको क्वालिटी चाहिए तो आप जूम नहीं करें, अगर क्वालिटी नहीं चाहिए तो आप जूम कर सकते हैं। बट यहाँ अगर आपने डिजिटल जूम कर लिया फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा उसको वापस करने का, तो इसको ऑप्टिकल जूम ओनली पे रखिए। तो अब हम आ गए हैं वीडियो के थर्ड पार्ट पे, जहां हम बात करेंगे कुछ सेटिंग्स के बारे में जो ऑप्शन ये कैमरा आपको देता है। उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे यूएसबी स्ट्रीमिंग की, जो काफी ज्यादा यूजफुल है। तो मैं बहुत बार लाइव स्ट्रीम करता हूँ अपने इसी चैनल पे, तो इसी कैमरा से मैं वो वीडियो जो स्ट्रीम करता हूँ इसी कैमरा से करता हूँ, और इसको मैं डायरेक्ट यूएसबी केबल से अपने लैपटॉप से अटैच कर देता हूँ। और इसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ से आपको यूएसबी स्ट्रीमिंग को ऑन करना है। उसके बाद डायरेक्ट आप इस कैमरा को किसी भी यूएसबी वेबकैम की तरह यूज कर सकते हैं। काफी अच्छी क्वालिटी ये कैमरा आपको देगा। तो अगर आप कोई स्ट्रीमर हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है। उसके बाद फोटो एंड वीडियो 2 के पेज नंबर 7 पे आप देखोगे आपको डिस्प्ले बटन का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी कि आप चूज कर सकते हैं कि आपको अपने डिस्प्ले पे क्या क्या चीज चाहिए जब भी आप मतलब वीडियो मोड में जाएंगे। जैसे नॉर्मली आपको इसमें माइक इनपुट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, कितनी आपकी शटर स्पीड है वो देखने को मिलेगा, अपर्चर कितना है, आप इनको चेंज कर सकते हैं कि क्या क्या आप चाहते हो कि आपके डिस्प्ले पे दिखे। तो अगर आप नीट एंड क्लीन थोड़ा लुक चाहते हैं तो इन सभी ऑप्शन को आप डिसलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको सभी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले पे देखने को मिले शूट के टाइम ही, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो जो आपको चाहिए वो। और फोटो एंड वीडियो 2 के पेज नंबर 8 पे आपको कस्टम की देखने को मिले, यानी कि आप अपने कैमरे के अलग अलग बटन से अलग अलग एक्शन असाइन कर सकते हैं कि क्या बटन दबाने से आप चाहते हो कि क्या हो। हालांकि बाय डिफॉल्ट जो है मैं वही यूज कर रहा हूँ, ज्यादा मैंने चेंज नहीं किया, बट आप चेंज कर सकते हैं। डिलीट की से आप क्या चाहते हैं, अप की से आप क्या चाहते हैं, डाउन की से आप क्या चाहते हैं, मिडल की से आप क्या चाहते हैं, आप सभी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये आपको इसमें चूज कर सकते हैं। फोटो मोड के लिए अलग, वीडियो मोड के लिए अलग आप चूज कर सकते हैं, जैसा भी आप चाहते हैं कि किस की से आपका क्या काम होना चाहिए। बट मैं डिफॉल्ट मोड पे ही इसको यूज़ करता हूँ, मेरे को ज़्यादा कोई ज़रूरत महसूस नहीं हुई इसको चेंज करने की, बट आप चेंज कर सकते हैं। ये भी ऑप्शन काफ़ी अच्छा इसमें दिया जाता है। और इसके अलावा इस कैमरा में आपको एक और ऑप्शन दिया जाता है कि आप अपने स्मार्टफोन से इस कैमरा को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको नेटवर्क के पेज नंबर वन पे जाना है, उसके बाद आपको यहाँ से स्मार्टफोन कनेक्ट ऑप्शन को ऑन कर लेना है और इसके नीचे आपको कनेक्शन के ऑप्शन पे जाना है। वहाँ से आप अपने स्मार्टफोन को अपने कैमरा से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको आई ई एम ऐप की जरूरत पड़ेगी, जिसको आपके अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल करना है। उसके बाद आप अपने कैमरा से इसको कनेक्ट कर सकते हैं और वहीं से ही आप बहुत सारी सेटिंग अपने कैमरा की चेंज कर सकते हैं, जैसे क्या फोकल लेंथ चाहिए, आई एस ओ क्या चाहिए, मतलब जो आप अगर अकेले शूट करते हैं, आप अपने कैमरा से थोड़ा दूर बैठे हैं, फोकल लेंथ आपको चेंज करनी है, आई एस ओ आपको चेंज करना है। उसके अलावा बहुत सारी सेटिंग है इसमें, उस पर हम कोई अलग से वीडियो बना सकते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप बताना, अलग से वीडियो बनाएंगे कि किस तरह से आपको कनेक्ट करना है, क्या क्या आपको सेटिंग्स देखने को मिलेगी। बाकी अब हम अपने अगले पॉइंट पे चलते हैं, जो है ब्राइटनेस, यानी कि सेटअप वन में जाके आप मॉनिटर की ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं कि आप आउटडोर कंडीशन में है तो ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, इंडोर कंडीशन में है तो ब्राइटनेस आप कम कर सकते हैं। इसकी आपकी बैटरी लाइफ थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी, मतलब ज़्यादा टाइम तक आप अपने कैमरा को यूज़ कर पाओगे। और इसी पेज से आप पावर सेटिंग में जाके ऑटो पावर ऑफ मोड में जाके टेम्परेचर को हाई कर सकते हैं, यानी कि आपका कैमरा हाई टेम्परेचर पे ऑटोमेटिक ऑफ होगा। नॉर्मली ये मीडियम पे होता है या एवरेज पे होता है, तो इससे क्या होगा कि थोड़ा भी अगर आपका कैमरा गर्म होगा, मतलब आउटडोर कंडीशन में आप थोड़ा भी मतलब हीट होगा आपका कैमरा, तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा और काफी टाइम बाद आप इसको फिर से यूज कर पाओगे जब वो नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा। तो इसको आप हाई रख सकते हैं, हालांकि आप अपने रिस्क पे इसको हाई पे रखिए, बट मैं इसको हाई पे यूज कर रहा हूँ और बहुत से लोग इसको हाई पे ही यूज कर रहे हैं। उनको कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई कि उनका ओवरहीट की वजह से कैमरा खराब हो गया या कुछ ऐसा हुआ, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो आप इसको हाई पे रख सकते हैं। तो फिर से वही कि इसको आप अपने रिस्क पे यूज कीजिए, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो होता है वो हाई पे नहीं होता, वो मीडियम या एवरेज जो इसमें होता है उस पर होता है। हाई पे आपको मैनुअली जाके करना पड़ेगा, बट इतना कमजोर मेरे को ये कैमरा नहीं लगता कि थोड़ा ही टेम्परेचर बढ़ने पे खराब हो जाएगा, तो हाई पे आप रख सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी। और सेटअप टू में आपको एन टी एस सी और पी ए एल रीजन आपको देखने को मिलेंगे, आप कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। तो बेसिकली दोनों में क्या डिफरेंस है, एन टी एस सी में आपको जो 30 फ्रेम, 60 फ्रेम, 120 फ्रेम देखने को मिलेंगे और पी ए एल रीजन में आपको 25, 50 और 100 फ्रेम आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि ये काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड टॉपिक है कि इनमें क्या डिफरेंस होता है, क्यों डिफरेंस होता है, क्या यूज़ करना चाहिए, बट आप इसको चेंज ना करें। अगर इंडिया में आप यूज़ कर रहे हो तो पी एल में आपको मिलेगा तो आपको 100 फ्रेम तक मिलेंगे, बट अगर आपको 120 एफ पी एस फ्रेम चाहिए तो एन टी एस सी में आप चेंज कर सकते हैं रीजन में। और सेटअप के पेज नंबर 4 पे आपको कार्ड फॉर्मेट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपको चाहिए कि आपका कार्ड आपको फॉर्मेट करना है तो इसको यहाँ से फॉर्मेट कर सकते हैं। और सेटअप 5 में आपको सेटिंग रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये ठीक उसी तरह काम करता है जैसे आपके फोन में फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन होता है, उसी तरह इसमें भी फैक्ट्री रीसेट का ही ऑप्शन है, यानी कि जैसा आपका कैमरा नया आया था सभी सेटिंग वैसी ही हो जाएंगी अगर आप यहाँ से सेटिंग रीसेट के ऑप्शन पे जाके क्लिक करोगे और लास्ट में माई मेन्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ जाके आप अपनी चीज़ें ऐड कर सकते हैं कि जो जो आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है, जैसे यूएसबी स्ट्रीमिंग मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, ये मैंने ऐड किया है और कुछ और ऑप्शन भी मैंने ऐड किए हैं। तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं कि आपको फिर से जाके ढूंढना ना पड़े कि किस सेटिंग के किस ऑप्शन में ये है। इसके लिए आपको इसके सेकंड पेज पे जाना है जो है माई मेन्यू सेटिंग। यहाँ से आपको ऐड आइटम कर सकते हैं कि आपको जो भी चीज़ इस मेन्यू के ऑप्शन में आपको चाहिए यहाँ से उसको ऐड कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं, जो भी आपको करना है कर सकते हैं, जो जो आपको इंपॉर्टेंट लगे। यहाँ इसको ऐड करके रखें ताकि आप डायरेक्ट इस पे जाके मतलब वो सेटिंग को चेंज कर सको, आपको ढूंढना ना पड़े कि किस कैटेगरी की किस पेज पे आपको वो सेटिंग मिलेगी। काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है ये सीन, तो आप यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग को आप रख सकते हैं। तो ये थी सोनी की सभी सेटिंग। हालांकि इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर हैं जो आपकी वीडियो क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, जैसे कि लेंस, लाइट, कलर, नॉलेज, ये सभी सब चीज़ें हैं। इसके लिए आप हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगी कि किस तरह से आप अपनी वीडियो क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हैं, लाइटिंग का कैसे यूज करना है, कौन सा लेंस यूज करना है, ये सभी आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। तो बाकी तो इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसको कमेंट कीजिए। उसके अलावा आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम आगे भी ऐसे ही वीडियो लेके आते रहेंगे और हर संडे हम लाइव स्ट्रीम करते हैं आप पाँच बजे के आसपास, पाँच से साढ़े पाँच के बीच में। अगर आपके कोई क्वेश्चन है, आप पूछना चाहते हैं लाइव स्ट्रीम में, तो आप वहाँ आ सकते हैं। हर संडे हम करते हैं। बाकी धन्यवाद।